नमस्कार प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर सेवन त्रिभुज की एक्सरसाइज सेवन पॉइंट टू स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पे पहले हमारे पास एक प्रमेय है, थ्योरम है सेवन पॉइंट टू। क्या कहता है, एक समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। समद्विबाहु त्रिभुज, जब हमने इंट्रोडक्शन किया था तो त्रिभुजों के बारे में बड़ी डिटेल में हमने पढ़ा था। समद्विबाहु त्रिभुज आप छोटी क्लासों से पढ़ते आए हैं। सम मैंने समान, द्वि मैंने दो, बाहु मैंने भुजाई, ठीक है, आइसोसेलेस Triangle. उनके जो सम्मुख कोण होते हैं वो बराबर होते हैं। मतलब अगर हमारे पास ये कोई Triangle है, let this is A B and C, और ये समबाहु, अ, समद्विबाहु त्रिभुज है, ये भुजा और ये भुजा हमें बराबर दी हुई है। तो हमने सिद्ध करना है कि इसके सामने वाला कोण सी और इसके सामने वाला कोण बी क्या होंगे, बराबर होंगे। देखिए सॉल्यूशन करते हैं, हल करते हैं। सबसे पहले हमें दिया है, प्रमेय करते हुए सारी चीज़ें लिखते हैं हम। दिया है क्या, त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में दो भुजाएं बराबर दी हुई हैं, means A B is equal to A C. समद्विबाहु दी हुई है तो मैंने डायरेक्ट ये लिख लिया कि ए बी बराबर ए सी दिया हुआ है। सिद्ध करना है, जो सिद्ध करना है वो लिखते हैं। क्या सिद्ध करना है कि ए बी के सामने वाला कोण सी, कोण सी बराबर कोण बी, ये कोण इस कोण के बराबर हमने सिद्ध करना है। ठीक है, हमने ये कई तरह से की जा सकती है। रचना करते हैं हम, हमने इस कोण का समद्विभाजक ले लिया। मान लीजिए हमने ए कोण का समद्विभाजक खींचा जो बी सी को कहां पे काट रहा है, डी पर। कोण ए के समद्विभाजक की रचना की, समद्विभाजक ए डी की रचना की जो बीसी को, जो बीसी को डी पर काटता है। ठीक है, अब उपपत्ति सिद्ध कीजिए। हमारे पास ये दो त्रिभुजें लेते हैं हम, त्रिभुज ए बी डी, त्रिभुज ए बी डी तथा त्रिभुज ए सी डी में, त्रिभुज ए सी डी में एक त्रिभुज ये ले ली मैंने, एक ये त्रिभुज ले ली। अब हमें A B is equal to A C दिया हुआ है, A B is equal to A C ये हमें दिया है, ठीक है, क्योंकि एक समद्विबाहु त्रिभुज थी, बराबर भुजाएं हैं। ए डी दोनों में है, A D is equal to A D, A D is equal to A D. क्या है ये, उभयनिष्ठ है, कॉमन है।
और इनके बीच वाला कोण, ये वाला कोण, कोण एक कोण दो, एक और दो मान लेते हैं, कोण एक बराबर कोण दो। रचना से, हमने रचना से किया है, क्यों? क्योंकि एडी जो है वो कोण ए का क्या है, समद्विभाजक है। तो हमारे पास क्या बन गया, side angle side, side angle side rule बन गया। एस ए एस सर्वांग समता नियम से, सर्वांग समता नियम से ये दोनों त्रिभुजें क्या बन गई, त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के। ठीक है, सिंपल। अगर ऐसा हो गया तो इसके सारे के सारे पार्ट क्या होंगे, दोनों त्रिभुजों के जो संगत भाग होंगे वो इक्वल होंगे। मीन्स हमारे पास कोण बी किसके बराबर, कोण सी के। कारण क्या लिखते थे हम, सी पी सी टी से। Corresponding part of congruence triangle, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होते हैं। तो कोण बी बराबर सी या कोण सी बराबर बी हो गया, इति सिद्धम, हैंस प्रूव। तो बहुत ही आसान सी है, यस, अगर आपने ध्यान से किया होगा तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले थ्योरम के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।